We will go in the dark, turn in dust, go and we'll dream if possible Assalamualaikum everyone, welcome back to my channel Zara Vlog Friends जिसका सभी बहनों को बहुत ही बेसबरी से इंतजार था लाड़ की बहन योजना का 6th हफते का तो गुड़ नियूस आ चुकी है अगले 24 घंटे में आपको मिलेगे 2100 रुपे जी हाँ बहुत जल्द आपके खाते में जमा हो जाएगे 2100 रुपे लाड़ की बहन योजना 6th हफता गुड़ नियूस महराष्टर राज्य की सबसे लोग प्रिय योजना माजी लाड़ की बहन योजना से जुड़ी एक बहुत ही महत्वपूर्ण कबर सामने आ रही है जैसा कि लाड़ की बहन योजना के अंतरगत राज्य की गरीब महीलाओं को सरकार द्वारा 1500 रुपे प्रतिमा सहायता राशी दी जाती है अब तक राज्य की महीलाओं को इस योजना से 5 किस्त में 7500 रुपे प्राप्त हो चुके है जबकि राज्य की महीलाओं को जल्द ही चटी किस्त की राशी प्राप्त होगी सरकार रुपे 1500 के स्थान पर 2100 रुपे महीलाओं के बैंक खाते चटी किस्त में ट्रांस्फर करेगी जिसके घोशना स्वेम एकना शिंदे जी के द्वारा चुनाओं के दोरां किया गया है मिली जानकारी के अनुसार अगले 24 खंटे में राज्य की महीलाओं के बैंक के खाते में चटी किस्त के पैसे आना शुरू हो जाएगा लाड की बैन योजना को लेकर क्या है अपडेट सम्पूर्न जानकारी पाने के लिए आप पोस्ट को आखे तक जरूर पड़े महीलाओं को मिलेगी 2100 रुपे किस्त मुख्यमंतरी माजी लाड की बैन योजना के अंतरगत राज्य की पात्र महीलाओं को अगले 24 घंटे के अंदर 2100 रुपे की किस्त मिलने वाली है जैसा की एकनाच शिंदे जी के द्वारा घोशना किया गया है यदि चुनाओं में हमारी सरकार बनती है तो महीलाओं को 2100 की किस्त मिलना शुरू होगा राज्य की इन महीलाओं को 9600 मिलेगे लाड की बहन योजना के अंतरगत जिन महीलाओं के आवेदन को हाल ही में स्विकृती मिली है उन्हें चटी किस्त में 9600 मिलेगे यह पैसे राज्य की उन महीलाओं को प्राप्त होगी जिनोंने जुलाई महीने में ही आवेदन किया है आवेदन करने के बाद जिन महीलाओं को अब तक एक भी किस्त की राशी नहीं मिली है ऐसी महीलाओं को चटी किस्त में 9600 मिलेगे अगले 24 गंटे में मिलेगे 2100 रुपे मुख्यमंत्री लाड़की बहिन योजना के अंतरगत राज्जी की पात्र महीलाओं को अगले 24 गंटे के अंदर 2100 की किस्त मिलने वाली है जैसा कि एकनाशिंदे के द्वारा घोशना किया गया है यदि चुनाओं में हमारी सरकार बनती है तो महीलाओं को 2100 की किस्त मिलना शुरू होगा जी हाँ, चुनाओं समाप्त हो चुका है कुछी क्षण में विधान सबा चुनाओं का परिणाम आएगा चुनाओ का परिणाम आने के साथ ही पता चलेगा कि किस की सरकार बंद रही है यदि चुनाओ के बाद महागट बंदन की सरकार बन जाती है तो परिणाम आने के अगले 24 गंटे के अंदर ही राज्य की महीलाओं को लाड़की बेंड योजना से किस्त की राशी से मिलना शुरू हो जाएगा जी हाँ, इन महीलाओं को मिलेगी चटी किस्त आईए देखते हैं चटी किस्त की राशी दाज्य की उन महीलाओं को प्राप्त होगी जिनोंने आवेदन किया है और जिनके आवेदन को संबंदित अधिकारियोंने स्विकृती दे दी है आवेदन को स्विकृती मिलने के पश्चात यदि आवेदक महीला का बैंक खाता आधार से लिंक है यानि आवेदक महीला का डीबीटी सक्रिय है तो ही उसे चटी किस्त प्राप्त होगी आई हूँ फ्रेंड्स आपको मेरा याज का ब्लॉग जरूर पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजीगा और लाजमी सबस्क्राइब भी करें चले फ्रेंड्स सुमिलती हूँ मेरे नेक्स व्लॉग में तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें